वेल्कम बैक तो माई चैनल स्पाइस ओफ लाइज तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ स्टॉबेरी मिल्क शेक यह बहुत ही आसान है बनाने में और आएज देखें इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या चीछ चाहिए तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना माई दो लिए का तो स्टॉबेरी मिल्क शेक बनाने के लिए हमें एक कटोरी स्टॉबेरी चाहिए जिमनर मैंने रफली चॉप कर लिया है आइस क्रिम चाहिए स्टॉबेरी मिल्क चाहिए ड्रेसिंग के लिए स्टॉबेरी चाहिए वेफर चाहिए 5-6 इस्टॉबेरी वाले और ड्राइफूट्स में मुझे बदाम और काजू चाहिए तो एक जार में दूट डालूंगी ड्राइफूर्ट स्टालूंगी वेफर्स स्टॉपबरी वाले आइस्क्रीम और स्टॉपबरी थोड़ी सी हम बचा लेंगे ब्रेसिंग के लिए और अब इसे ब्लेंड कर लेंगे मैंने शुगर नहीं डाली है कि आइस्क्रीम में स्टॉबरी में अपनी फ्रूट की शुगर होती है तो अब हम एक जार में शेट को डालनेंगे और इसकी ड्रेसिंग करेंगे स्टॉबरी आइस्क्रीम और स्टॉबरी जाल देंगे हमारे स्टॉबरी शेक बनकर रेडी है मिलते हैं एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई हमारे स्टॉबरी जालनेंगे